जूबिलेंट फार्म होगा कि वाटर वन के रिजर्ट आज चुके हैं तो चली चेकरत प्रॉफिट में या फिल लॉस में और शेयर प्रेज में क्या इंपक्त देखने हुए इस पर हम बात करेंगे तो वीडियो में टब बने रही है कंपनी की जो रिजर्ट है वह अल्मोस्ट एक बजी का सब्सक्राइब बारवज के थाओन मिट वत्तिस सेकंड के आसपास आपको रिजर्ट देखने को मिल रहे हैं तो चली चकरत कैसे आएं तो अगर आप यहां पर देखेंगे तो कंपनी का सबसे पहले आपके सामने इस टैंड लूइं रिजर्ट यहां पर जादा इंप्ट्फ फुल नहीं होता है सबस्टा आपको फोकस करना होता है तो पहले हम देखेंगे stand loan उसके बाद हम consolidate देखेंगे यहाँ पर आप देखेंगे data लाक पर given है तो देखते है इस quarter में कितने income आई है इस quarter में 214 क्रोड की income आई है पिछले quarter में 217 क्रोड की आई जी और एक साल पहले 182 क्रोड की income आई थी income जाए कम हो चुकिए quarter quarter पे लेकिन साल दर साल की तुला में अभी इंकम जादा देखने को मिलने गया अब हम बात करते है expense की तो यहाँ पर देख सकते है expense total expense तो यहाँ पर 22 क्रोड का expense कर्च होते हैं पिछले quarter में 232 क्रोड का expense था एक साल पहले 183 क्रोड का expense कर्च हुआ था एक साल क्रोड पे कम है लेकिन साल दर साल की तुलना में expense अभी जादा देखने को मिलना है आप बात करते profit before tax की तो यहाँ पर अगर आप profit देखेंगे तो अभी एक्चिली इस quarter में profit ना होने के वज़े लॉस हुआ है 6 क्रोड 49 लाग का company को इस quarter में loss हुआ है पिछले quarter में 15 क्रोड का profit था और एक साल पहले 29 लाग का loss था तो कह सकते कि अब की बार जो नतीजे है quarter quarter business पे भी अच्छे नहीं है और साल दर साल की तुलना में भी नतीजे अच्छे देखने को न है quarter quarter पे year on year पे भी आजे देखते हैं company के stand alone consolidated result यहां पे आपके सामने लिखा हुआ है consolidated यहां पे जो भी data है वो लाग वेकिवेन है तो देखते हैं कि यहां पे कितने income आई है तो यहां पे अगर आप देखिएंगे तो income almost 1464 क्रोड के आसपाद देखने में पिछले quarter में 15-24 क्रोड की income थी एक साल पहले देखेंगे तो 1638 की income थी तो यहां से भी साव नजर आ रहा है कि income कम हो गई पिछले quarter में 15-24 क्रोड का प्रॉफिट है पिछले quarter में 105 क्रोड का प्रॉफिट था एक साल पहले 266 क्रोड का प्रॉफिट था यहां से साफ नजर आ रहा है कि profit में कमी आ रहा है ना रही है quarter quarter में कमी है year on year basis भी कमी है नेट प्रॉफिट देखेंगे तो 48 का प्रॉफिट है एक साल पहले 59 क्रोड सका प्रॉफिट था एक साल पहले देखिंगे तो 160 क्रोड का profit था तो all over stand loan भी आपको वीक देखने मिला है और consolidated भी आपको वीक देखने को मिला है तो start में जो आज के जो sell-up आया है यह जो sell-up आपको देखने मिलना है 12 पे बाद से जो selling आया है मलब selling जो आई है उसके पीछे reason यहीं है 393 का रेजिस्टर्स था इस टॉक उसको ब्रेक कर सकता था अगर अच्छे आते तो लेकिन आए है वीक तो थोड़ा सा प्रेशर आ सकता है आज के दिन भी मार्केट में बेहेवियर प्रेशर का देखने को मिला है सेलिंग प्रेशर आया है तो यहां से जो इसके ब्रेक होने की चांसे काफी जादा है 351 पहला अब देखते हैं 3rd console support रहने वाला है और 320 यह बहुत important रहने वाला है 320 तो यह तीनों में से कोई एक stock मलब इन तीनों में से किसी एक level पे stock जरूर support ले सकता है ऐसा मेरा मानना है यहाँ पे और जरूरी नहीं कि stock 351 तक आए stock उपर भी जा सकता है क्योंकि बड़े players जो है ultra काम sell करना है लोग sell करते हैं एक तरह से वह buy करने लगते हैं तो इस वजह से stock नीचे आने के वज़ए उपश रहा जाता है तो हो कुछ भी सकता है लेकिन most probably जितना महला probability का खेल है आप को पता है market तो probability के हिसाब से रहके तो गिरने की chances हमें जादा देखने को मिल रही है तो यह इसमें गिरावट है बट जो कंपरी फिर से अच्छे रिजर्ट लाएगी अच्छे नतीज़ आपको देखने मिलेंगे तो कंपर्फॉर्मेस आपको शेर प्राइस में बढ़ते हुए देखने मिलेंगे तो जरूर आप अप अपना कैपिटल है उसको डाइवर्सिफाय करन और जब अच्छे रिजर्ट लाएगी कंपरी तो यहां पर बहुत कम बार हमें देखने मिला है कि कंपनी की जो रिजर्ट है वो प्रॉफिट में आये हैं तो जरूर आप इसमें इसमें कंटिग्यूर रह सकते हैं कि अभी सेलिंग का एक अच्छा लेवल नहीं है अनालसिस जरूर करें और अपने फाइनेशियल अडवाइजर से कंसर्ण जरूर करें में ते नहीं फीडियों अपने के लिए बाइबाए